तो हेलो नमस्कार, this is प्रेम। क्या हाल चाल है मेरे दोस्त? Let me know in the comment section. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 8 वालों की। जी हाँ, class 8 की मेन इंग्लिश बुक जो NCERT की बुक आपके स्कूल में चलती है, अगर चलती है तो उसका पहला chapter the best Christmas present in the world, line by line explanation और बहुत ही धमाकेदार और शानदार पिक्चर्स वीडियोस के साथ आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है भाई साहब, मैं तो रिकमेंड करूंगा इस वीडियो को देखो और जाके अपने मास्टर जी को समझा दो, है ना। तो let's get started with chapter number 1, the best Christmas present in the world. इस चैप्टर का नाम भाई साहब ऐसा क्यों है, the best Christmas present in the world? यानी इसका मतलब है कि भाई क्रिसमस के दिन किसी को कुछ तो ऐसा मिला होगा जो उसके लिए बेस्ट होगा। तो आइए इस चैप्टर में पढ़ते हैं किसको क्या मिला और क्या बेस्ट है। लेकिन इसके पहले आपको देखना पड़ेगा बिफोर you read, यानी इस चैप्टर को पढ़ने से पहले भाई साहब आपको कुछ तो जान लेना चाहिए। क्या जान लेना चाहिए? कह रहा है कि there are some dates and periods of time in the history of the world that are so significant that everyone knows and remembers them. कह रहा है कि भाई साहब इतिहास के कुछ ऐसे दिन होते हैं, कुछ ऐसे समय होते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा यादगार होते हैं और लोग उसको सालों सालों तक याद करते हैं। जैसे हमारा इंडिपेंडेंस डे है ना, हम आज तक इसको याद करते हैं। वही कह रहा है, बिल्कुल कह रहा है कि the story you will read mentions one such date and event. ये जो कहानी आप पढ़ने वाले हो, इस कहानी में हम बिल्कुल कुछ ऐसे ही एक इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करेंगे और कुछ तो हुआ है जो हम इस चैप्टर में बात करेंगे। और एक एक्टिविटी है आपके लिए, मैं चाहूंगा कि आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में अभी के अभी दो। कह रहा है कि भाई ये डेट्स के नाम यहां पर दिए हैं आपको, इन डेट्स को क्या क्या हुआ था ये आपको गूगल सर्च करना है, क्योंकि भाई ना तो मुझे पता है ना तो तुम्हें पता है कि इन इन डेट्स को क्या क्या हुआ था। वैसे अगर आपको आंसर देखना है तो आप इसी बुक के पेज नंबर 23 पर चले जाइए, आपको इसका आंसर मिल जाएगा। नाउ अब हम डायरेक्टली आते हैं अपने line by line Hindi explanation की तरफ। तो क्या कह रहा है, बड़ी आसान भाषा में समझेंगे, वर्ड की मीनिंग्स भी जानते जाएंगे, ताकि आप जब भी क्लास में इस चैप्टर को पढ़ो ना यार, तो आप एकदम कॉन्फिडेंट सा फील करो, है ना। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। कह रहे हैं कि आई स्पॉटेड it, ध्यान देना, I spotted it in a junk shop in Bridport, a roll top desk. भाई साहब इस चैप्टर का एक थोड़ा सा मैं प्रीव्यू तुमको बता देना चाहता हूं कि इस पूरे चैप्टर में ना ऑथर जो है इस चैप्टर का, उसको एक डेस्क चाहिए था काम वाम करने के लिए, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं रहते कि वो वो नया डेस्क खरीद सके। तो वो क्या करता है, वो पुराने डेस्क की तरफ जाता है कि कोई सेकेंड हैंड कोई उसको टेबल मिल जाता है तो वो खरीद लेता है। तो कहानी बिल्कुल यहीं से स्टार्ट होती है। कह रहा है कि आई स्पॉटेड इट, ऑथर ने एक चीज देखा, क्या देखा? अ रोल टॉप डेस्क देखा, एक ऐसा टेबल देखा जिसका जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना वो बिल्कुल ऐसे स्लाइड करने लायक होता है। आप पिक्चर में देख सकते हो, बिल्कुल यही है रोल टॉप डेस्क। तो ऑथर ने एक भंगार की दुकान पर, कहां पर? ब्रिडपॉट नामक जगह पर, ब्रिडपॉट एक शहर है इंग्लैंड में एक्चुअली, और इसी शहर में एक भंगार की दुकान पर ऑथर को एक टेबल दिखता है, एक रोल टॉप टेबल दिखता है, ठीक है। The man said it was early nineteen century. अब जो भंगार वाला था उसने इस टेबल को, जब ऑथर गया उससे पूछने कि भाई साहब इस टेबल का क्या दाम है, तो उसने ऑथर को बताया, कहा कि the man said it was early nineteen century, कहा कि ये जो तुम टेबल देख रहे हो ये आज का टेबल नहीं है, ये लगभग नाइनटीन्थ सेंचुरी जब स्टार्ट हो रही थी तब का ही ये टेबल है, और ये ओक की लकड़ी का बना हुआ है। ओक की लकड़ी बहुत ज्यादा मजबूत मानी जाती है, है ना। तो भाई अब भंगार वाले को तो अपना सामान बेचना है, तो वो अपने सामान की तारीफ कर रहा है कि जो भैया आप ये जो रोल टॉप डेस्क देख रहे हो ये नाइनटीन्थ सेंचुरी का है, यानी बहुत पुराना है, और ये ओक की लकड़ी का बना हुआ है, यानी काफी मजबूत भी है। कह रहा है कि I wanted one. Author अंदर सोचता है कि भाई मुझे भी एक डेस्क चाहिए था, एक रोल टॉप डेस्क चाहिए था ताकि मैं काम कर सकूं। यहां पर मेरे पास सेकेंड हैंड डेस्क पड़ा हुआ है, क्यों ना इसी को खरीद लेता हूं। ऑथर ने क्या सोचा, कहा कि आई हैड वांटेड वन, मुझे भी एक रोल टॉप डेस्क चाहिए था, but they were far too expensive, लेकिन जो नया लेने जाता तो काफी महंगे थे, इसलिए वो अफोर्ड नहीं कर पा रहा था। अब इसने सोचा, इसके दिमाग की बत्ती जली, इसने सोचा कि भाई साहब सेकेंड हैंड इसको खरीदते हैं और इसी को रिपेयर करके हम अपना इस्तेमाल, अपना यूज कर लेंगे। देखो यही कहा गया है, कहा है कि they were far too expensive, अगर वो नए लेने जाता तो काफी महंगे पड़ते, और दिस यानी ये जो भंगार की दुकान पर टेबल इसने देखा था, this one was in a bad condition, ये काफी बुरी हालत में था, टूट गया था, जलने के निशान थे उस पर, जैसे लगता है कि उस टेबल को जला दिया गया था, है ना, या वो टेबल जिस घर में रखा गया था वो घर जल गया हो, कुछ ऐसा था वो टेबल, है ना। तो कह रहा है कि आई हैड वांटेड वन, मुझे भी एक टेबल चाहिए था लेकिन वो काफी महंगे थे, और ये जो वाला अब मैंने टेबल देखा था, जो भंगार की दुकान पे टेबल देखा, ये काफी बुरी हालत में था। The roll top in several pieces, उसका जो ऊपर वाला हिस्सा था, रोल टॉप जिसको कहते हैं, वो अलग-अलग टुकड़ों में टूट चुका था। ठीक है, और क्या कहा उन्होंने? कहा कि वन लेग क्लमसिली मेंडेड, उस टेबल का जो एक पैर था, क्लमसिली मतलब बहुत ही गंदी तरीके से, आप कहो कि जल्दीबाजी में, अ, उसको ठीक कर दिया गया था। हुआ यूँ कि वो जो टेबल था, ऐसा लग रहा था कि उसका एक जो पैर है, उसका जो एक पैर होता है टेबल का, वो टूट गया था कभी, और जो बना रहा था उसको जल्दीबाजी में बना दिया, बहुत ही क्लमसिली मेंडेड। क्लमसिली का यहाँ पर मीनिंग नहीं दिया है। क्लमसिली का मतलब होता है बहुत ही गंदी तरीके से कारीगरी करना। आप अगर कोई काम करने जाओ और उसको बहुत ही लापरवाही से कर दो तो उसको कहते हैं क्लमसिली मेंडेड। समझ में आ रहा है? अच्छा, scorch marks all down one side, एक तो टेबल जो था उसका एक पैर टूटा हुआ था, उसको बस ऐसे ही रिपेयर कर दिया गया था, और साथ-साथ में उसमें स्कॉच मार्क्स भी थे। अब देखो स्कॉच मार्क्स की यहाँ पर मीनिंग दी गई है बर्न मार्क्स, यानी उस टेबल पर जलने के निशान थे। ऐसा लग रहा था जिस घर में वो रखा गया था वो घर ही जल गया हो, है ना। अच्छा, ऑल डाउन वन साइड, एक तरफ तो उसमें जलने के निशान थे, दूसरी तरफ उसका पैर टूटा हुआ था, रोल टॉप डेस्क जो ऊपर वाला हिस्सा होता है वो अलग-अलग टुकड़ों में टूटा हुआ था, यानी ये टेबल बड़ी बुरी हालत में था। It was going for very little money, लेकिन एक बात थी कि ये जो टेबल था ये बहुत ही कम पैसे में बिक रहा था। आगे लिखा है कि I thought I could restore it. ये जो टेबल था ये काफी बुरी हालत में था, लेकिन ऑथर को अब भी लग रहा था कि ये टेबल को ठीक किया जा सकता है, मैं इसको रिपेयर कर सकता हूँ। तो ऑथर ने क्या किया, it would be a risk, a challenge, but I had to have it. Author कहता है कि भाई इस टेबल को ठीक करना बहुत ही रिस्की काम है, पता नहीं ठीक होगा कि नहीं होगा, एक चैलेंज भी है मेरे लिए, एक चुनौती है अगर मैं इस टेबल को ठीक कर दूँ, लेकिन मुझे किसी ना किसी तरीके से ये तो करना ही होगा, क्योंकि इसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो नया टेबल खरीद सके। Is it clear? आगे चलते हैं। I paid the man and brought it back to my work room at the back of the garage. क्या किया ऑथर ने? कहा कि आई पेड द मैन, मैंने पैसे दे दिए उस भंगार वाले को, एंड ब्रॉट इट बैक, और उस टेबल को उठाकर अपने घर ले आया वापस, और घर पर कहाँ रखा? टू माय वर्क रूम। भाई ऐसी जगह जहाँ पर वो काम करता था अपना, है ना, वहाँ पर लाके रखा। और ये जो जगह थी, ये जो वर्क रूम था, ये कहाँ था? गैराज के पीछे था। अब मैं इसको इतने ध्यान से क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि जो ऑथर है वो अपने टेबल को कहाँ पर रिपेयर करना स्टार्ट किया था। तो ये एक लाइन है, work room at the back of the garage. इसका पूरा आंसर हो जाएगा कि the author started mending that roll top desk at Work room at the back of the garage. कहां पर ठीक कर रहा था वो? एक काम करने की जगह थी और गराज के पीछे थी ये जगह, वहीं पर ये अपना काम यानी टेबल को ले गया और उस पर काम करना स्टार्ट कर दिया। I began work on it on Christmas Eve. अब भाई ये काम वाम वगैरह करता होगा, जॉब वगैरह करता होगा, तो जब इसकी क्रिसमस की छुट्टियां पड़ी तो इसने सोचा कि क्यों ना क्रिसमस की छुट्टियों में मैं इस टेबल को एकदम रिपेयर कर दूं, एकदम नया जैसा बना दूं, है ना। तो इसने क्या किया, अब टेबल को रिपेयर करना तो स्टार्ट कर दिया, लेकिन सबसे पहले क्या किया, I remove the roll top completely and pulled out the drawers. भाई ऑथर ने सबसे पहले क्या किया, जो उसका ऊपर वाला हिस्सा था रोल टॉप, जो ऐसे होता है ना, बिल्कुल ऐसे आप पिक्चर में देख सकते हो, जो उसका ऊपर वाला हिस्सा था उसको ऑथर ने निकालकर बगल में रख दिया। और क्या किया, पुल्ड आउट द ड्रॉवर्स, और उस टेबल में जो ड्रॉवर लगे थे, ड्रॉवर होता है ना ऐसा नीचे से खींचते हैं उसमें हम सामान वगैरह रखते हैं, चलो मैं तुमको ड्रॉवर दिखा भी देता हूं। ऑथर खुद इस पिक्चर में, ये देखो, ये, ये होते हैं ड्रॉवर्स। तो ऑथर ने क्या किया, पहले तो इसका जो रोल टॉप था यानी ये जो ऊपर वाला हिस्सा था इसको निकाल के रख दिया, फिर एक एक करके ड्रॉवर्स को बाहर निकाल कर रखने लगा। ठीक है, अब आप पूछ रहे हो कि ड्रॉवर्स बाहर निकलते हैं क्या? आप अपने घर में अगर ड्रॉवर हो तो ट्राई कर लेना, ड्रॉवर्स को थोड़ा और खींचोगे तो वो पूरा बाहर आ जाता है। तो ऑथर ने बिल्कुल ऐसा ही किया है। ठीक है, समझ में आया? चलो आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं, कंटिन्यू करते हैं भाई साहब। हाँ, तो कह रहा है कि भाई ऑथर ने क्या किया, उसका जो रोल टॉप था यानी ऊपर वाला हिस्सा वो निकाल दिया और जितने भी ड्रॉवर्स लगे थे उस टेबल में उसको भी निकाल दिया। The veneer had lifted almost everywhere. उस पूरे टेबल पर ना ऐसे नुकीले नुकीले लकड़ी निकले हुए थे। जो कोई लकड़ी होती है अगर वो प्लाईवुड की बनी है, जैसे ये मेरा टेबल ये प्लाईवुड का बना है, अगर ये बहुत ज्यादा पुराना हो जाएगा ना तो ये ऐसे सड़ने लगता है, जिसकी वजह से ऐसे कीले निकलने लगते हैं, लकड़ी की जो कीले होते हैं, इसी को हम कहते हैं विनीर, है ना। इसकी मीनिंग यहाँ पे दी गई है, a thin layer of plastic और decorative wood on furniture of cheap wood. तो ये कह रहा है कि, अ, उस पूरे टेबल पर जगह जगह पर नुकीले लकड़ियां निकली हुई थी और क्या था, it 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 looked like water damage to me. अच्छा, ऑथर कहता है कि भाई ऐसी जगह जगह नुकीली चीजें निकली हुई थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि इस पूरे रोल टॉप डेस्क पर ना काफी ज्यादा पानी फेंका गया है, जिसकी वजह से वो जो प्लाईवुड था ना वो फूल गया है, है ना। तो ऑथर को लगता है कि ये जो रोल टॉप डेस्क है वो खराब किस लिए हुआ है, ये वाटर डैमेज है यानी पानी की वजह से खराब हो गया है। लेकिन वो आगे देखता है कि both fire and water had clearly taken their toll on this desk. Taken their toll का मतलब क्या होता है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हो डैमेज। ऐसे ही जो आग थी और पानी थी, इन दोनों ने मिलकर उस ड्रॉवर को खराब किया था, इन दोनों ने मिलकर इस ड्रॉवर को डैमेज किया था, ठीक है। The last drawer was stuck fast. अब देखो जो ऑथर होता है वो एक एक करके सारे ड्रॉवर्स निकालता है, लेकिन जो आखिरी वाला ड्रॉवर आप ये देख रहे हो, ये वाला आखिरी वाला ड्रॉवर, ये स्टक फास्ट यानी ये बहुत जाम हो चुका था, जाम हो गया था, वो खिंच नहीं रहा था। ऑथर बहुत ताकत लगाकर खींचने की कोशिश करता है, लेकिन ये जो ड्रॉवर है वो निकल ही नहीं रहा था। तो ऑथर ने क्या किया, in the end I used brute force. Author को आखिरकार जब ये ड्रॉवर खिंच नहीं रहा था तो इसको थोड़ी और ताकत लगानी पड़ी, थोड़ी ब्रूट फोर्स। ब्रूट फोर्स का मतलब, अ, जोर जबरदस्ती करनी पड़ी। क्या करना पड़ा, I struck it sharply with the side of my fist and the drawer flew open to reveal a shallow space underneath. Author ने क्या किया, अपने मुक्के को तेज से यहां पर मारा, इसके साइड पर, ये टेबल है ना, इस टेबल के साइड पर, ठीक है, जहां पर वो ड्रॉवर फंस गया था वहां पर ऐसे मारा, बहुत तेज तेज से अपने फीस्ट यानी मुक्के से उस ड्रॉवर के साइड पर वो मारने लगा, जिसकी वजह से ये जो ड्रॉवर था वो ऑटोमेटिक बाहर आ गया, है ना। अच्छा, अब देखो आगे क्या हुआ, जब ये ड्रॉवर खुला, जो फंस गया था, जो जाम हो गया था, जब ये ड्रॉवर खुलता है तो उसके अंदर क्या होता है, और सैलो स्पेस, बहुत ही कम जगह होती है, और उस जगह में जो वो ड्रॉवर है उसके अंदर भी एक सीक्रेट ड्रॉवर था, एक अंदर भी ड्रॉवर था भाई साहब। उस ड्रॉवर में क्या है, अब ध्यान से सुनो, यही है इस पूरे कहानी का motive. There was something in there. अच्छा, ऑथर देखता है कि जब ये वाला ड्रॉवर वो खींचता है बाहर तो देखता है इसके अंदर भी एक सीक्रेट ड्रॉवर है। अब इस सीक्रेट ड्रॉवर के अंदर कुछ तो है, अब क्या है देखो आगे कहता है कि I reached in and took out a small black tin box, sellotaped to the top of it was a piece of lined note paper. अब बहुत ध्यान से सुनना मैं क्या दिखाने जा रहा हूं आपको। ये जो लाइन है ना पूरी, ये uh, I reached in and took out a small black tin box, sellotape to the top of it was a piece of lined note paper and written on it in shaky handwriting, Jim's last letter. इसका पूरा मतलब क्या हुआ, जब ये ड्रॉवर खुलता है, इस ड्रॉवर के अंदर एक सैलो स्पेस यानी बहुत कम जगह होता है, और उसके अंदर भी एक सीक्रेट ड्रॉवर होता है। इस सीक्रेट ड्रॉवर के अंदर वो देखता है कि एक छोटा सा काला कलर का टिन का डिब्बा, जैसे हमारे ड्राइंग बॉक्सेस आते हैं ना, कंपास, जो कंपास होता है हमारा, जो हम बचपन में उसको बोलते हैं ना कंपास दे दो हमको, वो बॉक्स रहता था पूरा टिन का बॉक्स रहता था, है ना। तो बिल्कुल ऐसे ही इसको भी काले कलर का बॉक्स मिलता है और उसके ऊपर सेलो टेप करके एक, एक पर्ची लिखी रहती है, एक नोट पेपर लिखा रहता है। आप देख सकते हो ये है पूरा ब्लैक टिन बॉक्स। अगर आपको क्लियरली दिख रहा होगा तो ये व्हाइट कलर की यहां पर ऐसे पट्टी लगी हुई है, है ना, और इस पट्टी पर बड़ी ही सैकी हैंडराइटिंग, हिलती हुई हाथों से लिखी हुई हैंडराइटिंग में क्या लिखा था, उस पर लिखा था कि भैया इस बॉक्स के अंदर क्या है, जिम का आखिरी पत्र। जिम कोई इंसान है, जिम का आखिरी लेटर है। अब तुम भी सोच रहे होगे जिम कौन, लेटर कौन सा, लेटर के अंदर क्या था, तो इसके लिए अभी आगे पढ़ते जाओ मेरे दोस्त, देखो होता है क्या क्या, है ना। तो भाई ये तो पहली बार अभी तो भंगार की दुकान से अपने डेस्क को खरीद के लाया, इसको दिखता है ये ब्लैक कलर का टिन बॉक्स जिसके ऊपर बड़ी हिलती हुई हैंडराइटिंग में लिखी थी ये जिम का आखिरी पत्र है। हालांकि इंग्लिश में लिखा था, लिखा है कि Jim's last letter received January 25 1915 to be buried with me when the time comes. केवल यही नहीं लिखा था कि जिम का आखिरी पत्र, यह भी लिखा था कि यह पत्र कब मिला, रिसीव्ड जनवरी 25, 25 जनवरी को 1915 में मिला था ये। और इस पत्र को मेरे साथ दफना दिया जाए जब मेरा समय आ जाए, जब मेरी मौत हो जाए, तो इस बॉक्स में जो पत्र लिखा है इस पत्र को भी मेरे साथ दफना दिया जाए। ये आखिरी इच्छा थी जो इस नोट पेपर पर लिखी हुई थी। अब आप सोच रहे होगे ये किसकी आखिरी इच्छा है और इस लेटर में ऐसा क्या है जो साथ में दफनाने की बात कर रहा है। तो देखते जाओ अभी और क्या-क्या होता है। I knew as I did it that it was wrong of me to open the box. अब भाई ऑथर तो नया-नया इस डेस्क को भंगार की दुकान से खरीद के लाया, इसको क्या पता ये लेटर किसका है। तो वैसे तो इस लेटर को इसको खोलना नहीं चाहिए। ऑथर क्या कहता है, कहता है कि मुझे इतना तो पता है कि ये गलत होगा अगर मैं उस बॉक्स को ओपन करूं और उसके लेटर को मैं पढ़ लूं, लेकिन ये कहता है कि मैं इतना ज्यादा क्यूरियस हो गया, got the better of my scruples. अब स्क्रपल्स का मतलब भी देखो यहां पर दिया गया है क्या है। जितनी भी हार्ड वर्ड्स की मीनिंग है मैं आपको समझाते चलता हूं ताकि आपके दिमाग में रहे कि इस वर्ड का क्या मतलब हो सकता है। भाई साहब इस वीडियो को देखने के बाद ना यार आप खुद से जाकर अगर इस चैप्टर को एक एक लाइन द्वारा पढ़ोगे यू विल अंडरस्टैंड इट कि कितना इंपॉर्टेंट था ये वीडियो, है ना। अच्छा चलो आगे चलते हैं। स्क्रपल्स का मतलब मैं आपको बता रहा था कि feelings that make you hesitate to do something wrong. Scruples का मतलब होता है कभी-कभी हमारे मन के अंदर होता है ना, जब हम चोरी करने जाते हैं, मान लो पापा के जेब से पैसे चोरी करने गए तो हमारे मन में ऐसा होता है ना, यार पापा ने पकड़ लिया तो क्या हुआ होगा, या अंदर से डर लगा होता है ना कि मैं कुछ गलत कर रहा हूं, तो बस इसी को कहते हैं स्क्रपल्स। तो ऑथर ने कहा जो मुझे अंदर से तो लग रहा था कि ये गलत है, लेकिन मेरी क्यूरियोसिटी इतनी ज्यादा बढ़ गई कि वो जो मेरे अंदर से आवाज आ रही थी ना वो आना बंद हो गई। और आखिरकार ऑथर से रहा नहीं गया और उसने उस लेटर को खोलकर पढ़ा। अब देखो क्या क्या पढ़ा वो मैं आपको सुनाता हूं, बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनना। कह रहा है कि इट यूजुअली डज, ऐसा होता है कि भाई साहब अगर आप कोई लेटर वगैरह देख लो तो आपके अंदर से इच्छा आती है कि इस लेटर के अंदर क्या है, पढ़ लेता हूं यार, है ना। तो बिल्कुल ऐसा ऑथर को भी हुआ। Inside the box there was an envelope. जब उस ब्लैक कलर के टिन बॉक्स को खोला गया, टिन, टिन, टीने का बॉक्स था, उस बॉक्स को जब खोला गया तो उसमें एक लिफाफा था और उस पर एक एड्रेस लिखा था। The address read Mrs Jim Macpherson, 12 Cooper Beeches, Bridport, Dorset. अब मैं आपको मैप के थ्रू दिखाना चाहता हूं कि ब्रिडपॉर्ट में हमारा ऑथर इस टेबल को खरीद के लाया था, है ना। और इस टेबल से जो इसको लेटर मिला वो लेटर कहां भेजा गया था? मिसेस जिम मैकफर्सन को भेजा गया था, जो कि कहां रहती थी? 12 कूपर बीचेस पर, और ये भी ब्रिडपॉर्ट में ही है, डॉर्सेट नाम की जगह पर। अब आप मैप में देख सकते हो कि इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है, ठीक है। तो भैया लेटर वहां भेजा गया था, ऑथर के पास कैसे पहुंचता है? क्योंकि ये क्या हो गया था ना, ये जो डेस्क था वो भंगार की दुकान पर चला गया था और शायद मिसेस मैकफर्सन मर गई हो, लेकिन उनके टेबल को खोलने वाला कोई ना रहा हो, पहला ऑथर ही खोला होगा तभी उसको ये लेटर मिल गया, ठीक है। I took out the letter and unfolded it. Author कहता है कि भाई मैंने लेटर को निकाला और उसको खोला। It was written in pencil, pencil में लिखा था, क्या लिखा था? डेट लिखी थी कि 26 दिसंबर 1914। अब ये ऐसे अपने लेटर को खोलता है, जो लेटर इसको बॉक्स में मिला था उस लेटर को खोलता है और उसके ऊपर ही लिखा रहता है 26 दिसंबर 1914। अब इस लेटर के अंदर और क्या-क्या है, इसके लिए आपको इसी चैप्टर का सेकेंड पार्ट देखना होगा, जो कि हम अपनी चैनल पर रेगुलरली आपके लिए लाते रहेंगे। एट्थ की पूरी सीरीज, पूरी इंग्लिश की वीडियोस आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। बस आपको यूट्यूब पर जाकर चैप्टर के नाम के साथ educational hix लगा देना है, आपको मेरी वीडियोस सबसे टॉप पर मिल जाएंगी। सो, कैसी लगी ये वीडियो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, ताकि जो भी इंप्रूवमेंट वगैरह हो वो किया जा सके, है ना। शेयर दिस वीडियो जितना हो सके। Bye bye, love you all. मिलते हैं आप लोगों से एक और धमाकेदार सी वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना, अपनों का। जय हिंद।